Hello friends, Radhe Radhe, welcome to pretty corner. और आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि करवा चौथ के व्रत की कथा के बाद हम सूर्य भगवान को अर्घ देते समय और चांद को अर्घ देते समय क्या बोलेंगे। तो देखिए, जब आप कथा सुन लेंगे उसके बाद आपको आधे दाने तो जो है ना अभी के लिए रख लेने हैं और आधे दाने ना आपको अपने पल्ले की, जो आपका पीलिया होगा ना उसके पल्ले में इस तरीके से चुनरी में बांध लेने हैं। हमारे यहाँ पर तो ना पल्ले में ही बांधे जाते हैं और आप चाहें तो इन्हें अलग से किसी कटोरी वगैरह पे भी रख सकते हैं। आ, मतलब आपको ये संभाल के रखने होते हैं कथा सुने हुए दाने। तो आधे आपको बांधने हैं और आधों को हम अभी जो है यूज करेंगे सूर्य भगवान को जल देते समय। तो देखिए ये वाले दाने हैं जो इनसे मैं अभी सूर्य भगवान को अर्घ दे दूंगी। तो चलिए सूर्य भगवान को अर्घ दे देते हैं। तो देखिए सूर्य भगवान आ गए हैं और ये देखिए इस तरीके का ना चांदी का छल्ला ले लीजिएगा। जब भी आप चांद सूरज को अर्घ देना तो चांदी के छल्ले को हाथ में पकड़ के उसके ऊपर से धार डाल के दीजिएगा। तो देखिए इस तरीके से चांदी के छल्ले के ऊपर से इस तरीके से हम अर्घ देते हैं और बोलते हैं, हरे बांस की छाबड़ी गल मोतियन का हार, चांद सूरज को अर्क देऊं जिए मेरे भाई भरतार। आक टले मेरे सासरे ढाक तले नंदसार, पीहर सासरो ऐसो बसे जैसे कीड़ी को सो नाल। और देखिए अब हम चंद्रमा को अर्क देंगे तब भी हम ऐसे ही बोलेंगे और आपको चंद्रमा को धीरे धीरे अर्क देना है और अपना लोटा ऊपर से उघड़ने नहीं देना है। तो चलिए देखते हैं फिर से क्या बोलेंगे। हरे बांस की छाबड़ी गल मोतियन का हार, चांद सूरज को अर्क देऊं जिए मेरे भाई भरतार। आग टले मेरे सासरे ढाक तले नंदसार, पीहर सासरो ऐसो बसे जैसे कीड़ी को सो नाल। जैसे कीड़ी का नाल होता है ना, किड़नाल कहते हैं जिसे, बहुत सारी कीड़ी होती है अनगिनत, उसी तरीके से मेरे सासरे में और मेरे पीहर में भगवान बरकत दे, उन्हें आगे से आगे बेल को बढ़ाए। तो देखिए इस तरीके से आप चांद और सूरज को अर्क दे सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज जरूर बताइएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। राधे राधे।